हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Tech Jotters पे। मेरा नाम है uD और आज हम बात कर रहे हैं sony के नए gaming कंसोल ps5 के बारे में। sony ने अपने नए gaming कंसोल ps5 को unveil कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, लॉन्च इवेंट में ps5 के दो वर्जन्स को reveal किया गया है, ब्लू रे डिस्क वर्जन और दूसरा है discless digital version. Discless digital version का प्राइस कम होगा, बट फिलहाल sony ने प्राइसेस को reveal नहीं किया है। पूरे कंसोल को रीडिजाइन किया गया है और कंसोल के साथ आता है नया dual sense digital wireless controller और कुछ एक्सेसरीज जैसे कि डुअल सेंस चार्जिंग स्टेशन, नया HD camera, pulse 3D wireless headset और मीडिया रिमोट। ps5 को पावर देगा 8 कोर AMD Zen 2 processor and एक कस्टम AMD GPU। 16 GB RAM के साथ कंसोल में sony की 865 GB की प्रोप्राइटरी SSD storage भी दी गई है। इसके साथ साथ कंसोल में USB hard drive support भी मिलेगा और इंटरनल मेमोरी को बढ़ाने के लिए NVMe SSD slot भी दिया गया है। ps5 आएगा 8K ग्राफिक सपोर्ट के साथ and 4K support with 120 refresh rate. ps5 में sony 3D sound को भी डेब्यू कर रहा है। कंट्रोलर की बात करें तो ps5 में डुअल सेंस कंट्रोलर होगा with adaptive triggers and haptic feedback. Dual sense के साथ साथ सेंटर माउंटेड टच पैड भी कंट्रोलर में दिया गया है। ps5 में मौजूदा सभी gaming टाइटल्स की कंपैटिबिलिटी होगी। इसका मतलब आप अपनी ओल्ड games को इस कंसोल पर बूस्टेड फ्रीक्वेंसी के साथ खेल पाएंगे, जैसे कि अच्छा रेजोल्यूशन और हाई फ्रेम रेट। कंसोल में न्यू यूआई को भी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। ps5 के यूआई में न्यू डिज़ाइन एलिमेंट डाले गए हैं और काफ़ी न्यू Features हमें इस यूआई में देखने को मिल जाएंगे। sony ने अभी तक इसके प्राइसेस को reveal नहीं किया है। इसके दो रीजंस हो सकते हैं। नंबर वन हो सकता है कि sony वेट कर रहा है जल्दी ही लॉन्च होने वाले Microsoft upcoming Xbox Series X की, ताकि sony अकॉर्डिंगली ps5 के प्राइसेस सेट कर सके। दूसरा ऐसा रीजन हो सकता है मार्केटिंग हाइप, ताकि जब sony ps5 के प्राइसेस को reveal करे तो कस्टमर इसे परचेस करने के लिए एक्साइटेड हो। जो भी हो, sony ने ps5 के डिज़ाइन में काफ़ी फ्यूचरिस्टिक एंड रेडिकल चेंजेस किए हैं। कंसोल को वर्टिकली या फिर हॉरिजॉन्टली भी रखा जा सकता है। हाउएवर कंसोल के डायमेंशंस के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया, बट कुछ गेमर्स ने इंटरनेट पर इसे प्रीवियस कंसोल्स के साथ कंपेयर किया है based on the size of the disc drive. इससे पता चलता है कि ps5 कंसोल sony के प्रीवियस सभी कंसोल्स के कंपैरेटिवली साइज में बड़ा होने वाला है। इसके डिज़ाइन को या तो गेमर्स बहुत पसंद कर रहे हैं या फिर बिल्कुल नहीं, और डिज़ाइन को लेकर इंटरनेट पे काफ़ी मीम्स भी बनाए जा रहे हैं, जस्ट लाइक साइबर ट्रक डिज़ाइन जिसे टेस्ला ने लास्ट ईयर reveal किया था। प्राइसेस को लेकर भी मार्केट में काफ़ी रूमर सर्कुलेट किए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि ps5 का डिस्क वर्जन 40,000 का और डिस्कलेस डिजिटल वर्जन 35,000 का लॉन्च होगा इंडिया में। हाल ही में amazon की वेबसाइट पे इसके प्राइसेस को reveal किया गया था, बट अब amazon ने इसकी लिस्टिंग को हटा दिया है। amazon की इस लिस्टिंग में ps5 के कंसोल का प्राइस 38,000 रुपीज़ था। कहा जा रहा है कि ps5 sony का सबसे ज़्यादा बिकने वाला gaming कंसोल होने वाला है। इससे पहले ps4 sony का मोस्ट पॉपुलर gaming कंसोल रह चुका है। ps5 की सेल को बूस्ट करने के लिए प्राइस लॉन्च के साथ साथ sony cyberpunk the witcher 4 और uncharted 5 को भी रिलीज करेगा। आपको क्या लगता है इस upcoming Sony PS5 gaming console के बारे में, और क्या आप इस कंसोल को खरीदेंगे? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अभी के लिए इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक button दबाइए और ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.